जय श्री कृष्णा दोस्तों, welcome to SWAD SAFAR AURZINDAGI। अब बारिश का मौसम शुरू हो गया है तो सबके घर में चटपटे मंगोड़े, पकौड़े, bhajiya बनने स्टार्ट हो गए हैं। तो आज मैं आपको मूंग दाल के ऐसे स्पेशल मंगोड़े बनाना बताऊँगी जिसमें आपको बनाने में बहुत कम टाइम लगेगा, बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी और एकदम जैसे ठेलों में खाते हैं क्रिस्पी वाले, वो सारे सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आपकी फैमिली के साथ आप खुद भी बैठ के इसको एंजॉय कर सकते हो, ऐसी एक ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत कम टाइम में बनेंगे, बहुत कम मेहनत में बनेंगे और खाने में इतने टेस्टी होंगे कि जैसे ही आप इसको बनाएँगे फटाफट से ये गायब हो जाएँगे। इसके साथ ये हरी चटनी मिल जाए तो बस मज़ा ही आ जाता है। तो फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर मूंग की दाल ली है। ये लगभग दो कटोरी मूंग की दाल थी, इसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से धो के और दो से तीन घंटे के लिए भिगा दिया था। इसके साथ मैंने ली है चने की दाल। ये बहुत इंपॉर्टेंट सीक्रेट है। ये चने की दाल को भी मैंने धो दिया था और उसके बाद भिगो दिया था। जितनी आपने मूंग की दाल ली है उसकी हाफ आपको चने की दाल लेनी है। दो कटोरी मूंग की दाल थी तो एक कटोरी चने की दाल ले ली और इससे बहुत ही अच्छा वाला अल्टीमेट टेस्ट आता है। अब मैंने क्या किया, इस दाल को मिक्सी के पॉट में डाल दिया। थोड़ी सी खड़ी दाल मैं इसमें से निकाल के अलग कर दूँगी और उसके बाद इन दोनों को दालों को मिक्स करके इसको हमको पीस लेना है। अब ऐसा कुछ नहीं है कि आप इसको एकदम फाइन नहीं पीस सकते, दरदरा नहीं पीस सकते, जैसा आपको पसंद आए आप वैसा इसको पीस लें। पानी का जो अमाउंट है वो कम रखें। उसके बाद इस दाल में जो मैंने खड़ी दाल निकाल के रखी थी वो मिला देंगे। ये जो बीच में क्रिस्पीपन आता है ना इस दाल के कारण, वो बहुत टेस्टी लगता है। इसके बाद मैंने इसमें ज़ीरा डाला, एक चम्मच ज़ीरा डाल दिया, एक चम्मच खड़ा धना था जिसको मैंने कूट लिया था वो भी इसमें डाल दिया, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसके साथ मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड करी है और हरी धनिया ऐड करी है। आप चाहें तो अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद मैंने नमक ऐड किया, नमक स्वाद के अनुसार डाल दें और इसके साथ इसमें हींग डाल दें। हींग का बहुत अच्छा टेस्ट आता है और डाइजेस्ट भी अच्छे से हो जाती है। अब इसको बहुत अच्छी तरीके से फेंटना है, एक ही डायरेक्शन में कम से कम दो से तीन मिनट तक आप इसको नॉन स्टॉप फेंटते रहें। इससे ये जो एयर आ जाएगी इस दाल में और जो हमारे मंगोड़े हैं, ये मंगोड़ी है, वो बहुत अच्छे से फूलेगी और एकदम सॉफ्ट रहेगी अंदर से और बाहर से क्रिस्पी रहेगी। अब मैंने यहाँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, ये टोटल ऑप्शनल है, अगर लहसुन अदरक नहीं डालना चाहते तो मत डालें और चाहें तो सिर्फ लहसुन भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें प्याज ऐड करी। प्याज का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन अगर बिना प्याज के भी बनाना चाहें तो आप अदरक लहसुन प्याज को स्किप कर सकते हैं। मैंने थोड़ी सी प्याज और ये पेस्ट डाला है, इससे बहुत अच्छा वाला टेस्ट आता है और थोड़ा अलग सा टेस्ट आता है। तो ये सब डाल के मैंने इसको फेंट लिया एक बार फिर से और कढ़ाई रख दी थी गर्म होने के लिए।
उसके बाद मैं इसकी मंगोड़ी इसमें तोड़ूँगी। तेल एकदम गरम कर लिया था, उसके बाद गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम टू लो कर ली थी। अब मैं थोड़े से बड़े बड़े साइज़ के बना रही हूँ, क्योंकि मैं जहाँ से ये मंगवाती हूँ, वहाँ पे बहुत बड़े बड़े मिलते हैं और वो सच में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो मैं उन्हीं की रेसिपी फ़ॉलो करती हूँ। इसके बाद मैं इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी। अगर आप चाहें तो छोटे छोटे जो कई ठेलों में जैसे मिलते हैं ना छोटे छोटे तो वैसे भी बना सकते हैं। हम घर में बना रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं ज़रा बड़े साइज़ के बना रही हूँ, फूलने के बाद तो ये और थोड़े से बड़े हो जाएँगे। तो अभी एक तरफ़ से सिक गए हैं, इसके बाद मैं इसको पलट लूँगी। जब भी आप इस तरीके की कोई चीज़ डीप फ्राई करने वाली बनाएँ तो हमेशा लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल करें। इसमें बहुत अच्छे से ये फ्राई होते हैं और बहुत अच्छे से कुक होते हैं। तो इसको मैं अच्छी तरीके से सेक लूँगी और यहाँ पे मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप देती हूँ। यहाँ पे हमको इसको पूरा हंड्रेड परसेंट फ्राई नहीं करना है। यहाँ पे मैं इसको seventy to eighty percent fry करूँगी, हमको इसको सिर्फ़ पकाना है। अब ये सेवेंटी एट्टी परसेंट फ्राई हो गए हैं, तब मैं इसको निकाल लूँगी एक थाली में और बाकी के ट्वेंटी परसेंट जो बचे हुए हैं उसको हम बाद में फ्राई करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, जिससे आपके जो मंगोड़े हैं ना, एकदम ठेले वाले जैसे बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। ऐसा करने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसी तरीके से मैं दूसरे वाले भी तोड़ लेती हूँ और अगर आपकी फैमिली, आप किसी को इनवाइट कर रहे हैं या आपकी फैमिली के मेंबर सभी अलग अलग हैं और सब इकट्ठा होने में टाइम लगा रहे हैं तो आप क्या करें कि इस तरीके से आधे फ्राई करके इसको रख लें और जब आपकी फैमिली आ जाए या आपके फ्रेंड्स आ जाए तब इसको आप दोबारा से फ्राई करें। इस टिप से आपके जो मंगोड़े हैं ये बहुत टेस्टी भी बनेंगे, आपका टाइम भी बचेगा और आपके जो फ्रेंड्स अगर आपके साथ आए हैं तो आप उनके साथ बैठ ही नहीं पाते हैं, आपका पूरा टाइम किचन में ही निकल जाता है। तो इतनी तैयारी करके रख लें और जैसे ही आपके फ्रेंड्स आएँ आप बस इसको एक बार फ्राई करें और उनको दे दें और उनके साथ आप भी बैठ के पूरा इंजॉय कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा तरीका है ये इसको बनाने का। तो दूसरी घान भी मैंने इसी तरीके से सेक ली और ये इस तरीके से अब ये क्या हुआ है ना, पूरे पक गए हैं। अब इसको पकाने का टाइम जो है वो हमारा बच गया और इसको इस तरीके से निकाल के इसको कम से कम पाँच मिनट बाहर छोड़ देंगे। एकदम गरम गरम दोबारा नहीं डालना है। अब ये मैंने थोड़ी देर थाली में इस तरीके से छोड़ दिया था। अब तेल तो मेरा गरम है, पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इसको दोबारा से तेल में डालूँगी। ये है इम्पोर्टेंट टिप। ऐसा करने से ये इतने ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, इस तरीके से इसको बना के देखें। और आपने उतना करके रख दिया तो आपको ये करने में मात्र दो मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी कुक है, एकदम पके हुए हैं। एकदम गरम तेल में आपको डालना है, दो चार बार चम्मच हिलाना है और ये एकदम रेडी हो जाएँगे। तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा अगर आप किसी को चाय पे इनवाइट कर रहे हैं या आपको किसी को मंगोड़े बना के खिलाने हैं तो बस ये इतना आपको करना है। तो ये देखिए दो मिनट में ये हो गए।
परफेक्ट इसमें कलर आ गया, एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। तो फटाफट से टिश्यू पेपर मैंने लगा के रखा है प्लेट में, उसमें इसको निकाल लेती हूँ। तो ये इंपॉर्टेंट टिप है, मैंने थोड़े बड़े साइज़ के बनाए हैं, आप चाहें तो छोटे भी बना सकते हैं। तो ये बस बन के एकदम तैयार है बारिश के मौसम में एंजॉय करने के लिए अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ, या अपने अकेले के लिए भी आप बना के एंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ मैंने हरी चटनी पीसी है, धनिया, मिर्ची, अदरक, लहसुन, नमक सबको डाल के मिक्सी में जो नॉर्मल चटनी होती है वो बना ली है। आप चाहें तो केचप के साथ या दही के साथ, किसी भी चीज़ के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। खाने में तो बहुत टेस्टी लगते ही हैं, बनाने में बहुत कम टाइम लगता है और चने की दाल से इससे बहुत अच्छा और यूनिक टेस्ट आता है। तो इसको ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अंदर से एकदम सॉफ्ट है और बाहर से इतने क्रिस्पी है कि इसमें से साउंड निकल रहा है। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। Thank you.